वीडियो देखकर अपनी राय ज़रूर दें, लाइक शेयर भी करें, न्यूज़ चैनल सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया।
Yeh bik gayi hai government.
Karachi के इलाके मार्टिन क्वार्टर की रहने वाली खातून qamar aunty को तकरीबन सभी जानते हैं, जिन्होंने हुकूमत वक्त को बिजली की लोड शेडिंग से तंग आकर शदीद तनकीद का निशाना बनाया और जुमला कहा कि Yeh bik gayi hai government, जो कि सोशल मीडिया पर वायरल हो गया, जबकि ट्विटर पर टॉप ट्रेंड भी रहा। समा न्यूज़ के मुताबिक सोशल मीडिया के लिए तो ये सिर्फ एक मजाक था, लेकिन qamar aunty के वीडियो वायरल होने के बाद उन पर और उनके खानदान पर किया बीते। उनके बेटे ने जो कहा सुनकर आपकी आंखें आंसू से भर जाएंगी। qamar aunty के बेटे का कहना था कि अम्मी गुस्से की बहुत तेज हैं और जब उनका बीपी हाई होता है तो फिर वो गालियां भी बहुत देती हैं, उन्हें पता नहीं चलता कि वो क्या की रही हैं और किसको कह रही हैं। इस दिन भी अम्मी का बीपी बहुत हाई था। जब टीवी वाले हमारी गली में आए थे तो गर्मी बहुत थी। टीवी वालों के पूछने पर अम्मी ने गुस्से में पता नहीं किया क्या बोल दिया था। इस वक्त तो हमें पता नहीं चला कि इस छोटे से इंटरव्यू के नताइज कितने संगीन हो सकते हैं, क्योंकि उसके बाद से हमारी फैमिली का पूरे खानदान में समाजी बाइकआउट हो गया है। सब मेरी अम्मी का मजाक उड़ाते हैं। हमने खानदानी तकरीबात में जाना छोड़ दिया है क्योंकि खानदान वाले फंक्शन छोड़कर मेरी अम्मी को मौजू बेहस बना लेते हैं। इसी बात को लेकर हमारे अपने मोहल्ले में कई बार झगड़े हो चुके हैं। लड़ाइयाँ इस कदर ज्यादा हो गई हैं कि अब हमारा घर पूरी गली में तन्हा हो गया है। हमारे घर कोई आता जाता नहीं है। सबसे बड़े दुख की बात यह है कि इस वीडियो के वायरल होने के बाद मेरी बहनों के रिश्ते नहीं हो पा रहे। हम सख्त अजियत में मुब्तला हैं। जाए तो जाए कहाँ, मुआशरा में जीने ही नहीं देता। भाई और अब्बू बाहर जाते हैं तो लोग उनका भी मजाक उड़ाते हैं। मैं इस वक्त अगर होता जब टीवी चैनल रिकॉर्डिंग कर रहा था तो कभी भी अम्मी को सामने ना आने देता। पूरी दुनिया में हमारा मजाक बना दिया गया है। इस वाक़े के बाद से मेरी अम्मी मजीद चिड़चिड़ी हो गई है, मगर टीवी चैनल वालों को भी तो सोचना चाहिए था ना कि अगर मेरी अम्मी ने गुस्से में कुछ गलत बोल दिया था तो इसको लाइक शेयर भी करें, न्यूज़ चैनल सब्सक्राइब कर लें।
वीडियो देखकर अपनी राय ज़रूर दें।
शुक्रिया।